नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से डबल कटोरी, जिसको बॉम्बे कट कटोरी भी बोलते हैं, बहुत ही आसान और सरल तरीके से बताऊंगी और इसको बनाना बहुत सरल है। जैसे हम कटोरी वाला ब्लाउज बनाते तो उसमें एक नुक निकलती है, वो भी निकलेगी लेकिन दबी हुई फिटिंग अच्छी आएगी और इसको सिलना भी बहुत आसान है। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम अपने पीछे का पार्ट निकालेंगे। अब देखिए, हमने कपड़े को डबल किया है, इस तरीके से हमने डबल किया। अब देखिए, जैसे हमारे ब्लाउज है तो इसकी जो लंबाई है वो लेंगे। ब्लाउज की लंबाई है वो सत्रह इंच है। इसकी चेस्ट है चालीस, यानी बीस इंच लेना है। आपकी जितनी भी चेस्ट है आप उतनी चेस्ट लें। तो यहाँ पे देखिए, हमने पहले डेढ़ इंच सिलाई के लिए कपड़ा अलग से लेंगे जो तुरपाई करेंगे। अब इसके बाद हम यहाँ पे निशान लगाएंगे सत्रह इंच पे, ये हमारी रहेगी लंबाई। अब देखिए, हम डीप गला बनाएंगे तो इसके शोल्डर लेंगे, वो लेंगे साढ़े पाँच इंच के। आरोमल लेंगे छः इंच। अब दस इंच पे लगाएंगे बीस का आधा दस इंच, ये हो गया हमारा फिटिंग का निशान। इसके बाद डेढ़ इंच लेंगे हम सिलाई के लिए कपड़ा अलग से, और यहाँ पे हमने चौखुटा बना लिया। उसके बाद देखिए ऐसे गोलाई, आधा इंच की दूरी रखते हुए हमने गोलाई का निशान बना लिया। ढाई इंच गले की चौड़ाई, गले की लंबाई हम यहाँ पे लेंगे दस इंच, चौखुटा, और उसके बाद ऐसे गोलाई। अब बीच की जो प्लेट है वो हम शोल्डर से इस तरीके से निकालेंगे। सबसे पहले हमें पीछे का पार्ट निकालना है। अब देखिए, हमने पीछे का पार्ट निकाल लिया, उसके बराबर हमने एक पेपर पर कटिंग करनी है। अब यहाँ पे देखिए, गले की लंबाई हमें कम करनी है। गले की लंबाई हम यहाँ पे सात इंच की रखेंगे। अब देखिए, पीछे का हटा देंगे। इसमें आपको एक बात देखनी है, जब हम पीछे का पार्ट हमने यहाँ पे लंबाई रखी है उससे हमें डेढ़ इंच लंबाई में ज़्यादा लेना है पेपर। देखिए, या हम कोई कपड़ा भी काटेंगे उसको भी हम डेढ़ इंच बड़ा लेंगे आगे का। हमेशा मैं आपको कहती हूँ कि आगे का पार्ट आपको लंबाई में ज़्यादा लेना है, क्योंकि आगे की साइड हम तीरा लगाते हैं, प्लेटें डालेंगे, कटोरी को जोड़ेंगे, तो हमें आगे का पार्ट लंबाई में ज़्यादा लेना है। अब पीछे का हटा देंगे।
अब देखिए हमें तीरे का निशान लगाना है। तीरे का निशान हम यहाँ पे चौदह इंच पे लगाएंगे क्योंकि इस ब्लाउज की लंबाई ज़्यादा है। अब देखिए हमने यहाँ पे निशान बना लिया। अब हमें एक इंच ऊपर की साइड लेते हुए इसको एक शेप देना है ऐसे करके। ये तो हो गया हमारा सिंपल ब्लाउज। अब हमें अपना जो फिटिंग का कपड़ा है वो निकालना है। दस इंच है हमारा फिटिंग का निशान। अब देखिए दस इंच को हम तीन भागों में बांटेंगे। तो अगर हमारा यहीं पे नाइन इंच होता तो हम तीन का पाड़ा पड़ के आराम से निकाल लेते। हम तीन भागों में बांटेंगे, दो भाग की हम कटोरी बनाएंगे और एक भाग को हम यहाँ पे तीरा बनाएंगे। तो अगर हमारा नौ इंच होता फिटिंग का कपड़ा तो हम छः इंच की कटोरी बनाते और तीन इंच के यहाँ पे तीरा रखते। तो दो भाग का हमें कटोरी बनाना है, एक भाग हमें तीरे के लिए लेना है। तो अभी हमारे पास दस इंच है फिटिंग का कपड़ा, तो हम क्या करेंगे, आधा इंच हम यहाँ पे ले लेंगे तीरे के लिए, यानी कि साढ़े तीन इंच का तीरा और साढ़े छह इंच की यहाँ पे हमारी कटोरी रहेगी। और एक इसको हम एक अच्छा सा शेप देंगे। देखिए अपनी मर्जी से हम इसको शेप देंगे, इसमें हमें कुछ भी नहीं करना इस तरीके से। अब सबसे पहले हम यहाँ पे तीरे का कटिंग करेंगे, उसके बाद कटोरी की कटिंग। अब इसके बाद देखिए हमें कटोरी को इस तरीके से डबल करना है, कुछ नहीं करना, बराबर करके बीच में ऐसे डबल कटिंग, डबल बराबर करके बीच में से कट करना है। अब इसी को हम अपने कपड़े के ऊपर रखेंगे, लेकिन उससे पहले हमें इसमें निशान डालना है कि इसको हमें जोड़ना है। देखिए ऐसे। लेकिन इससे भी पहले आपको एक काम करना है। देखिए इसमें हम ऐसे करके गोलाई दे लेंगे, देखिए इस तरीके से, लेकिन वो हम कपड़े पे देंगे ऐसे करके आधा इंच, जितना भी हम यहाँ पे गोलाई देना चाहें उतना गोलाई दे दें। तो इसको इसमें भी दे सकते हैं देखिए हम, लेकिन हम कपड़े पे देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसी को हम रखेंगे कपड़े के ऊपर। अब देखिए यहाँ से हमारा ये तीरा आ जाएगा, ये हो गया हमारा नीचे का तीरा। अब हमारी ये कटोरी है, देखिए यहाँ पे हमें गोलाई मिल रही है तो हमने ऐसे रखा। यहाँ पे हमें आधा इंच लेना है सिलाई के लिए कपड़ा, ऐसे करके दोनों साइड हम आधा आधा इंच ले लेंगे। नीचे की साइड हम यहाँ पे लेंगे डेढ़ इंच और इसको हमें ऐसे गोलाई में ऐसे करके देखिए गोलाई में।
ये ऊपर का पार्ट हो गया। अब नीचे की कटोरी निकालनी है। इसको रखा हमने ऐसे करके। हमें यहाँ पे प्लेट के लिए कपड़ा चाहिए। एक इंच इधर की साइड लेना है और एक इंच इधर की साइड, दोनों साइड हमें चौड़ाई में कपड़ा बढ़ाना है। अब देखिए यहाँ पे हमारा ऐसे करके ये ऊपर का पार्ट है, जो सीधा है वो हमारा ऊपर का पार्ट है। तो देखिए ऊपर के पार्ट पे हमने ऐसे रखना है। यहाँ पे चौड़ाई कम है, जो चौड़ाई कम है यहाँ पे हमारी ये चौड़ाई कम है, ये ऐसे करके जुड़ा हुआ है। ऐसे करके देखिए ऐसे जुड़ा हुआ है ना, तो हमें ऐसे ही निशान बनाना है कि इनको जोड़ना है। तो ऐसे रखा हमने और इसको रखा ऐसे। देखिए हमने ऊपर वाले जो पार्ट में गोलाई दे ली है। अब हम यहाँ पे नीचे के वाले पार्ट में गोलाई नहीं देंगे क्योंकि यहाँ पे हम इसको सीधा ही रखेंगे ऐसे करके। एक तो ये तरीका है। अगर आप लोग चाहें कि हमें एकदम अच्छा पफ चाहिए, एकदम फूला हुआ, तो आप यहाँ पे हल्की सी ऐसे करके गोलाई दे सकते हैं यहाँ पे आधा इंच का। लेकिन पहले आप इसी तरीके से जोड़ें सीधा। जब आपको लगे कि नहीं मुझे और भी हैवी पफ चाहिए, जब आप यहाँ पे कपड़े को काट के गोलाई दे सकते हैं। तो ये दोनों तरीके बहुत अच्छे हैं और इसका पफ भी बहुत अच्छा आएगा। दोनों साइड आपको यहाँ पे एक एक इंच कपड़ा लेना है, जो कि हम यहाँ पे ऐसे करके नीचे की साइड प्लेट डालेंगे। यहाँ पे बीच में ऐसे करके कट लगा लेंगे। तो यहाँ पे हम ऐसे करके इसको सिलाई लगाएंगे पहले, फिर हम इसको जोड़ेंगे और यहाँ पे भी हम ऐसे बीच में कट लगाएंगे ऐसे करके। जब हम इसको जोड़ेंगे तो आसानी से बीच में जुड़ जाएगा। यहाँ पे हमारी सिलाई जाएगी। उसके बाद हम ये दोनों जोड़ों को ऐसे मिलाएंगे। और देखिए इसकी स्टिचिंग आप हमारे चैनल में जाके देखें, इसकी मैंने पूरी प्लेलिस्ट बनाई है, डबल कटोरी को कैसे जोड़ना है, सिंगल कटोरी को कैसे जोड़ना है, तो आप प्लीज चैनल में जाके जरूर देखें। और आप लोग बोलेंगे तो इसकी स्टिचिंग भी मैं आपको बताऊंगी। तो यहाँ पे हमारी ये कटोरी कट चुकी है, देखिए। अब हमारा ये बगली का तीरा रह गया है। अब हमें ऐसे करके एकदम बराबर करके रखना है। और देखिए जो लोग हमारी वीडियो को रोज़ देखते हैं वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब देखिए यहाँ पे हमारा बगली का तीरा आ गया और ये आ गए हमारे ऊपर के पार्ट और ये हो गया हमारा नीचे का पार्ट। अब देखिए यहाँ पे जुड़ा हुआ है ऊपर के साइड, इसको काट लेंगे। आधा इंच हमें यहाँ पे शोल्डर पर कट करना है। देखिए इस तरीके से झोलना है। अब ये कपड़ा बचा हुआ है, इसमें से हमें बाजू निकालनी है। तो देखिए यहाँ पे हमारे कपड़े की जो चौड़ाई है वो है साढ़े सत्रह इंच और लंबाई है साढ़े ग्यारह इंच। तो हमें सबसे पहले अपने कपड़े को ऐसे करके डबल करना है। ये यहाँ पे डबल है पहले से दोनों बाजू का। यहाँ पे लेना हमें तीन इंच, इसको हमें ऊपर की साइड ऐसे लेके जाना है।
आधा इंच हम यहाँ पे काट लेंगे। ये हमारी दोनों बाजू हो गई। ये आगे के पार्ट है हमारे और ये हमारा पीछे का पार्ट है। देखिए अब देखिए कितने आसान और सरल तरीके से मैंने आपको कटोरी, Double Katori Blouse की कटिंग बताई है। अब देखिए इसी तरीके से आप लोग हर साइज की कटिंग कर सकते हैं। और अगर आपको कुछ डाउट है, आपके कुछ समझ में नहीं आया है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट कीजिए, हम आपके सारे डाउट क्लियर करेंगे। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, प्लीज़ हमें सपोर्ट कीजिए। धन्यवाद।